दू यू नो में आज हम बाचीत करने वाले हैं टिन प्लेट के बारे में दरसल यह कंपनी टिन प्लेट स्पेस में डॉमिनेंट प्लेयर के तौर पर शुमार है और लार्जेस्ट पैकेजिंग टिन प्लेट पैकेजिंग कंपनी के तौर पर आप इसे जानते हैं 70% इंडिया की प्राइम टिन प्लेट मार्केट का हिस्सा अकेले ये कंपनी डॉमिनेट करती है और ये हर जो प्रोड़क्ट्स के अगर एक्सपोर्ट के बात की जाये तो करीब करीब 25% जो एक्सपोर्ट मार्केट्स हैं उनको भी अपनी प्रोड़क्शन 25% हिस्सा जो है एक्सपोर्ट के तौर पर करती है इसके अंदर आप आप साउत इस्ट एशिया यूरोप मिडिल इस्ट यह कुछ ऐसे मारकेट्स हैं जहां पर इस कंपनी के प्रोड़क्ट्स के एक्सपोर्ट होता हो देखेंगे कुछ इंट्रस्टिंग फैक्ट में सबसे पहला फैक्ट तो एक सो तीन साल पहले इस कंपनी की शुरुआत हुई थी और शुरुआत जो हुई थी वह बर्मा ऊइल और टाटा आइरं एंड स्टील कंपनी यानी की Tisko, यानी की Tata Steel ने मिलकर इस कंपनी की शुरुबात की तो बर्मा ओईल और एक्जिस्टिंग टाटा स्टील इन दों ने मिलकर इस कंपनी की शुरुबात की थी करीब 103 साल पहले और वो भी तब की थी जबकि उस समय पर जो टिन प्लेट की शॉटेज हो गई थी भारती बाजारों में और और बार को शुरुबार को शुरुबात किया अप्रल 1928 तक जब विक्टोरिया ब्रांड ऑफ किरोसिन ओईल ने किरोसिन ओईल का नाम था ब्रांड नाम था विक्टोरिया ओईल उसको जो बर्मा ओईल बनाते थे उसकी पैकेजिंग इस कंपनी ने शुरुबात करी टिन प तो उस quality का tin plate भी company ने एक समय पर बनाया है फिलाल अब company के जो product profile है उसको अगर आप देखना चाहेंगे तो घी और container में जो भी घी और container का tin आप देखते हैं उसमें हर दो में से एक tin tin plate का होता है paint में हर चार में से एक tin tin plate का होता है juices, cans, baby food, dairy product, processed fruit में हर दो में से एक tin tin plate का होता है beer, flavored drink और ketchup में almost हर tin tin plate का होता है home care, industrial product में almost हर tin tin plate का होता है और dry cell जो batteries आपने देखी होंगी है, आम तोर पे excited, nipo या बाकी players की उसमें हर तीन में से एक cell tin plate बना कर दे रहा है, उसकी covering को है तो इस तरह का एक बड़ा product profile और इस तरह की class history है करीब 103 साल पुरानी tin plate, आए कुछ और fact लेकर आते रहे